Hello guys, this is Vihan. Friends, T G T best thirty की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज के टॉप के थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, जो पहली बार जुड़ रहे हैं मैं उनको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी सरकारी स्कूलों के अध्यापकों द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं। फ्रेंड्स, ये सभी टीचर्स आपके लिए स्पेशल टाइम इन क्वेश्चंस के माध्यम से निकाल रहे हैं। इन्होंने दो से तीन बार कमीशंस फेस आउट किया और एग्ज़ाम भी क्रैक किए, तो इनका पर्सनल एक्सपीरियंस आप सभी के लिए काम आने वाला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, बेस्ट थर्टी मिस ना हो जाए। चलिए पहले क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, अन्य नियोक्ताओं को हस्तांतरित किए जाने वाले कौशल को कहा जाता है, यानी कि skills that can be transfer to others employees are called general skills, specific skills, non economic skills या फिर all options are correct. Friends, skill that we transfer to other employees are called general general skills भी उनको कहा जाएगा, स्पेसिफिक स्किल्स भी कहा जाएगा, नॉन इकोनॉमिक स्किल्स भी, और इसका सही आंसर होगा ऑल ऑप्शंस are correct. जिन्होंने लास्ट का लेक्चर्स नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तो जाइए अटेंड करिए। और फ्रेंड्स, टी जी टी के फुल क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं अंडर our professionals. ये है HP gk hub की टीम का नंबर, तो यहाँ पर आप व्हाट्सएप करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस बार टी जी टी कमीशंस किसी भी तरह से आपका क्लियर होना चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट is, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग भारत में पानी का सबसे बड़ा उपभोक्ता है? यानी कि दोस्तों इंडस्ट्रीज की बात की गई है। Industries is the biggest consumers of water in. चलिए जल्दी से आप सोच सकते हैं, यहाँ पर मैं सीधा आंसर्स आपको बताऊंगा। यहाँ पर इसका बिल्कुल सही आंसर होगा थर्मल पावर। और फ्रेंड्स, इस इसकी पी डी एफ फाइल आपको कहाँ पर मिलेगी मैं वीडियो के बीच में आपको बताऊंगा, तो जुड़े रहिए। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप मैगजीन्स वगैरह रीड करते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह रीड करते हैं और पिछले पेपर एनालाइज करते हैं, चाहे मैं हिमाचल की बात करूं या फिर सेंट्रल लेवल की, तो वहां पर ही क्वेश्चंस हाईलाइटेड रहा है और पूछा भी गया है आपके एग्जाम में। ठीक है, जल्दी से सोचिए इसका सही answer. The right answer is Mediterranean, यानी कि भूमध्य सागरीय। ठीक है, यहाँ पर बात की गई थी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में वर्ष भर वर्षा होती है, मेडिटेरियन। ठीक है, तो इस तरह से मॉडिफाइड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस, कोलेरू झील भारत के किस राज्य में स्थित है? Important questions, Andhra Pradesh. Clear. Next, किस मुगल शासक के शासनकाल में पुनः जजिया लगाया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आना चाहिए सभी को questions. The right answer is Aurangzeb. Clear. किसी भी डाउट क्वेश्चंस के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं।
जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण मूलभूत सिद्धांत क्या माना जाता है? सोचिए इसका सही आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा अहिंसा, non violence. Clear. Next questions, आप इन क्वेश्चंस के माध्यम से अपनी परीक्षा की तैयारी भी देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में केंद्रीय मंत्रियों को गोपनीयता की शपथ किसके द्वारा दिलवाई जाती है? इसका सही आंसर क्या होगा? The Prime Minister of India, Comptroller and Auditor General of India, the President of India, Chief Justice of India. Friends, यहाँ पर बात की गई है यूनियन मिनिस्टर्स की, ठीक है। The right answer is Bharat के राष्ट्रपति। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीने के लिए उपयुक्त पानी को डैश पानी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चंस। अगर ये क्वेश्चंस आपका सही होता है तो मानिए आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, चलिए देख लीजिए। हाइजीनिक, स्पार्कलिंग, पोर्टेबल या फिर सैनिटरी। क्या होगा? हाइजीनिक। क्या आपने सोचा और आपका आंसर सही हुआ तो well done. Clear. Next questions, निम्नलिखित में से कौन भक्ति आंदोलन का प्रवर्तक नहीं है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। फ्रेंड्स, भक्ति आंदोलन एंशिएंट हिस्ट्री में टॉपिक है भक्ति आंदोलन का। हंड्रेड परसेंट दो से तीन क्वेश्चंस या एक क्वेश्चन इस टॉपिक से आपके एग्जाम में बनने वाला है। अच्छे से उसको रीड कर लेना और इस क्वेश्चंस के माध्यम से अपने इस टॉपिक की जान जांच करिए कि आपको आता है क्वेश्चंस या नहीं आता है। नहीं आता है तो आप रीड कर सकते हैं इस टॉपिक को, ठीक है। इसका सही आंसर रामानंदा। और फुल डिटेल्स के लिए क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं, एक भी क्वेश्चंस ना छूट जाए, हर एक क्वेश्चंस कमीशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। A step up transformer steps of the, यानी कि एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर वृद्धि करता है। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इजी क्वेश्चंस है। सोचिए, ट्रांसफार्मर की बात हुई है, the right answer is voltage में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चंस, यदि किसी नागरिक के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है, यानी कि फंडामेंटल राइट्स, अगर फ्रेंड्स आपने फंडामेंटल राइट्स और ड्यूटीज अच्छे से रीड किए हैं तो आपने मुझे क्वेश्चंस का आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में कि संविधान का हृदय कौन से आर्टिकल को कहा जाता है, ठीक है। और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन चुका है, इसलिए मैंने आपसे ये क्वेश्चंस पूछा है। फ्रेंड्स, क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। यदि किसी नागरिक के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छब्बीस, ये भी याद रखना है आपने, भारतीय संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल दो सौ छब्बीस के अंतर्गत वह कहाँ पर जा सकता है, यानी कि किसका दरवाज़ा खटखटा सकता है, यानी कि उसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है। क्या वो प्राइम मिनिस्टर इंडिया के पास जाएगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास जाएगा, या भारत के राष्ट्रपति के पास जाएगा, या राज्य के उच्च न्यायालय के पास जाएगा, यानी कि हाई कोर्ट के पास जाएगा। The right answer is, अगर किसी भी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो ऑप्शंस नंबर डी, वो हाई कोर्ट जा सकता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की जनजाति है। फ्रेंड्स, आप सभी ने इंडिया की जनजातियां रीड भी की होंगी, लेकिन कुछ बहुत ही टिपिकल से नेम होते हैं और आते भी नहीं है, ठीक है, क्वेश्चंस बनते भी नहीं है, एक आधा क्वेश्चंस बने बन भी सकता है, लेकिन क्वेश्चंस की जो वैल्यू है वो कैसे पहचानी जाती है कि क्वेश्चंस बन सकता है। फ्रेंड्स, अगर आप न्यूज़पेपर मैगजीन्स अच्छे से रीड करते हैं और पिछले प्रीवियस पेपर को अच्छे से एनालाइज करते हैं तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस आपके दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम में बन चुका है, सेंटर के एग्जाम में। जरूरी नहीं कि आपके हिमाचल के एग्जाम में क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि फ्रेंड्स हमीरपुर बोर्ड की बात करूं तब वो टाइम जा चुका है। अब हमीरपुर बोर्ड एस एस सी लेवल के आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पुटअप करता है, ठीक है, यानी कि hpgk की वेटेज कम से कम होती है और बाकी इकोनॉमिक्स हो गया, पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इन क्वेश्चंस की वेटेज सबसे ज़्यादा रहती है, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चंस के ऊपर गौर करिए। अभी इसका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? ओंगे, यानी कि options number C Onge. Clear, Andaman Nicobar द्वीप समूह की जनजाति। Clear. Next, the unquiet river a biography of the Brahmaputra, उसके लेखक कौन है? ऑप्शंस सामने हैं। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा अरूप ज्योति सैकिया, यानी कि options number C. Clear. Next, निम्नलिखित में से कौन वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जी एस टी को लागू करने वाला पहला देश था? क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बने हैं। इसका सही आंसर आप सोच सकते हैं फ्रांस। क्लियर, अगर आपने सोचा तो वेल डन। भारतीय संविधान के प्रारूपण यानी कि ड्राफ्टिंग का कार्य कब पूर, पूरा हुआ? फ्रेंड्स, आप सभी को ये क्वेश्चन आना चाहिए। क्या आपने छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास सोचा है? तो आप हैं बिल्कुल गलत। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ड्राफ्टिंग की बात हुई है। फ्रेंड्स, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कॉन्स्टिट्यूशंस का पूरा का पूरा ड्राफ्ट तैयार हो गया था, बन चुका था, कंप्लीट था, लेकिन यह फोर्स में कब आया था? फोर्स में आया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। ड्राफ्टिंग कब हुई, कब कंप्लीट हो गई थी? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो इसका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। क्लियर। नेक्स्ट, मेसोपोटामिया के लोगों द्वारा हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता को किस नाम से जाना जाता था? फ्रेंड्स, अगर आपने सिंधु घाटी अच्छे से रीड की है तो आपको ये क्वेश्चंस आना चाहिए और क्वेश्चंस गलत नहीं होना चाहिए।
इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मेलुहा के नाम से। ठीक है, अगर आपका सही था क्वेश्चन तो वेल डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी? फ्रेंड्स जल्दी से, बिंबिसार, ऑप्शंस नंबर ए यानी कि बिंबिसार। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी सुपर महाद्वीप किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया और लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा Gondwana land. The southern super continent is called Gondwana land. Clear. Next question, Dipa Karmakar the small wonder पुस्तक निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई है? Very very important questions. और दीपा कर्माकर बहुत ही बढ़िया प्लेयर जिम्नास्टिक की है और यहाँ से क्वेश्चंस उनके रिलेटेड क्वेश्चंस दोस्तों एग्जाम में दो से तीन बार क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। अब उनके ऊपर पुस्तक के लेखक Deepa Karmakar the small wonder पुस्तक निम्नलिखित में से किस लेखक द्वारा लिखी गई है? जल्दी से सोचिए दोस्तों। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी क्या है? इसका सही आंसर होगा वी इसका सही आंसर होगा Vishweshwar Nandi, option number A. Clear. Next question, Bhakt Tukaram किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जल्दी से सोचिए। इसका सही answer Jahangir. Clear. Next question, computer के टूल्स जैसे कि वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट निम्नलिखित में से किस कंपनी के प्रोडक्ट हैं? ऑप्शन स्क्रीन के ऊपर है, जल्दी से सोचिए। इसका सही आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट के ये सारे के सारे टूल्स हैं, कंपनी के टूल्स हैं। ठीक है, Microsoft is the right answer. Next question, Sarnath वह पवित्र स्थान जहां भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, सभी को क्लियर होगा। लेकिन वह निम्नलिखित में से किस शहर के बहुत नज़दीक स्थित है? बहुत नज़दीक की बात की गई है, जल्दी से सोचिए अगर आपने अच्छे से रीड किया है। क्वेश्चंस समझना है पहले, उसके बाद आंसर आपने रखना है। Mathura, Ayodhya, Jhansi, Varanasi. The right answer is कौन से बहुत आ, किस शहर के बहुत नज़दीक है? वाराणसी। क्या आपने सोचा? तो वेल डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की पपड़ी यानी कि अर्थ क्रस्ट की यहाँ पर बात हुई है, कौन सी धातु सबसे प्रचुर मात्रा में है? क्वेश्चंस गलत नहीं होना चाहिए। इसका बिल्कुल सही आंसर एल्यूमिनियम। दोस्तों जब जब मैं ये कहता हूँ कि क्वेश्चंस गलत नहीं होना चाहिए तब आपका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि क्वेश्चंस गलत होंगे तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को नेगेटिव फील करेंगे और एचपीजे क्या कभी नहीं चाहेगा कि आप नेगेटिव फील करो। ठीक है, पॉजिटिव रहना है। क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है, सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। सबसे अधिक गन्ना गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, इजी है, Uttar Pradesh. Clear. Next question, Brihaspati का द्रव्यमान पृथ्वी से लगभग कितने गुना अधिक है? इसका सही आंसर तीन सौ टाइम्स, यानी कि तीन सौ गुना, तीन सौ गुना। क्लियर। उसका द्रव्यमान सबसे अधिक है, यानी कि mass of Jupiter is larger than the earth by about. Clear. Next question, Bharat सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार का पद कौन रखता है? यानी कि positions of main legal adviser to the government of India कौन रखता है दोस्तों? जल्दी से ऑप्शन स्क्रीन के ऊपर है। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा अटॉर्नी जनरल। क्या आपका क्वेश्चन सही था तो वेल डन, गलत था तो क्वेश्चंस अभी आपको पढ़ने पड़ेंगे, टीजीटी कमीशंस क्लियर करना है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन से कवि और संत है जिन्होंने रामायण का एक दूसरा संस्करण रामचरितमानस लिखा था? इंपॉर्टेंट, इजी, क्या होगा? Tulsidas. Clear. Next question, Awadh की रियासत से उस प्रसिद्ध योद्धा बेगम का नाम क्या है जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के साथ होने वाली लड़ाई में भाग लिया था? Very very important questions, questions आना चाहिए। The right answer is, जल्दी से आप सोच सकते हैं, options number A Begum Hazrat Mahal. Clear. Next questions, Mughal वंश के पहले सम्राट बाबर ने अपनी देशीय भाषा चगताई तुर्किक में अपनी आत्मकथा लिखी। फ्रेंड्स मॉडिफाइड क्वेश्चंस है, ठीक है। इस तरह के उलझाने वाले क्वेश्चंस हमीरपुर बोर्ड जरूर डा, जरूर डालता है। क्यों डालता है? क्योंकि क्वेश्चंस वही रहते हैं लेकिन मॉडिफाइड हो जाते हैं। इसका सही answer Baburnama, options number B. Clear. Next questions, उन्नीस सौ छियानवे में जब अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार प्रधानमंत्री बने थे तो उनके प्रधानमंत्री के रूप में काम करने की लगभग अवधि कितनी थी? फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आना चाहिए, कितने उनका टाइम पीरियड की यहाँ पर बात हुई है। इसका सही आंसर टू वीक्स, यानी कि ऑप्शंस नंबर बी। अब फ्रेंड्स ये है HP gk hub की टीम का नंबर, यहाँ पर किसी भी डाउट क्वेश्चंस के लिए आप यहाँ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। पीडीएफ फाइल लेने के लिए दोस्तों आप क्या करिए, व्हाट्सएप करिए और आपने लिखना है टीजीटी पीडीएफ। क्लियर, इतना आपने लिखना है और उसके बाद आपको पीडीएफ फाइल रिलीज कर जाए कर दी जाएगी इस लेक्चर्स की। क्लियर। लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करिए। तो फ्रेंड्स इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।